रसोई में उल्टे नहीं रखने चाहिए ये बर्तन, घर में हमेशा रहेगी कंगाली। रसोई में कुछ बर्तनों को कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से जीवन में समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो चलिए आपको रसोई से संबंधित वास्तु के नियमों के बारे में बताते हैं। नंबर एक, तवा कढ़ाई ना रखें उल्टे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार तवा और कढ़ाई राहु ग्रह का प्रतिनिधित्व करते हैं। रसोई में इन्हें कभी भी उल्टा नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से राहु दोष का सामना करना पड़ता है। राहु दोष के कारण परिवार के सदस्यों पर इसका अशुभ प्रभाव पड़ता है। ऐसे में आपको तवा और कढ़ाई इस्तेमाल करने के बाद हमेशा सीधे रखने चाहिए। नंबर दो, दिशा का भी रखें ध्यान। खाना बनाने की दाईं दिशा में कभी भी तवा और कढ़ाई नहीं रखनी चाहिए। तवा और कढ़ाई को खाना बनाने के बाद तुरंत नीचे उतार देना चाहिए। इन्हें साफ करने के लिए नुकीली चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। राहु दोष से बचने के लिए इन नियमों का पालन करना चाहिए। नंबर तीन, भूल कर भी ना करें ये गलती। कई बार लोग गरम तवे और कढ़ाई पर पानी डाल देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए। गरम बर्तन पर पानी डालने से भाप निकलती है। कढ़ाई और तवे से निकलने वाली भाप के कारण घर में नकारात्मकता आती है। यह जीवन में संकट का कारण बन सकती है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।